इस देश की जनता को मेरे पल-पल का हिसाब मागने का अधिकार है क्लियर होना चाहिए किसने पैसा दिया, कितना पैसा दिया और किसको दिया अब च्लियर कर दीजिए कभी प्रधानमंत्री राष्टे रहत कोष्ट पर सवाल नहीं उठाया हमारे देश में जो समस्याएं हाल ही के कुछ महीनों में उत्पन हुई थी जैसे कि लॉकडाउन में लेबर का पैदल घर जाना, बेरोस्कारी और करोना इन सब में सरकार की भूमिका एहम थी पर सरकार ने सब को लेकर कोई डेटा अभी तक नहीं दिया है सरकार ने संसद में कहा कि उनके पास किसी भी चीज को लेकर कोई डेटा नहीं है पहले आप मोदी जी का एक बेयान सुनिए जिसमें भी हिसाब किताब को लेकर बात कर रही है मैं जबाब दे हूँ, I am accountable और इस देश की जनता को मेरे पल-पल का हिसाब मागने का अधिकार है मेरी हर सोच का जबाब मागने का अधिकार है I am committed to democracy मैं कोई किसी अमीर बाब का बेटा नहीं हूँ मैं किसी प्रधानमद्री का बेटा नहीं हूँ पर सरकार जिस चीज का डेटा दे सकती है उसका भी नहीं देर पा रही हम बात करेंगे आज PM Care Fund को लेकर PM Care Fund मार्च में बनाया गया जब करोना ने भारत में पैप जमानी शुरू किये थी उस समय परधानमत्री द्वरा एक फंड बनाया गया जो PM Care Fund नाम खा था जिसके फंड को करोना से लड़ने के लिए यूज किया जाना था इस फंड के परधानमत्री मोधी एक्स ओफिश्यू चेर्मन है इसके लाबा इसके ट्रस्ट में Minister of Defense, Minister of Home Affairs and Minister of Finance Government of India एक्स ओफिश्यू ट्रस्टीज हैं इस फंड के इसके बाद सवाल ये खड़ा हुआ कि पहले ही भारत में Prime Minister's National Relief Fund बना हुआ है तो ये नए फंड की जरूरत क्या हो थी जब विपक्ष ने विरोध करना शुरू किया तब मेडिया सरकार के बचाव में उतर आया चोहतर वर्ष पहले बनाए गए प्रधानमंत्री राष्टे रहतकोश और 2020 में बनाए गए PMCares Fund का मकसद मोटे तोर पर एक जैसा ही था लेकिन जिस Congress Party ने कभी प्रधानमंत्री राष्टे रहतकोश पर सवाल नहीं उठाया वो Congress आज PMCares Fund पर सवाल उठा रही है आखिर क्यों? सोनिया गांदी ने प्रधानमंत्री मोदी को चिट्टी लिखकर कहा था कि PMCares Fund में आने वाली रकम को PM National Relief Fund में ट्रांसफर कर दिया जाए ताकि इसकी पारदरशिता बनी रहे लेकिन 1948 में देश के पहले प्रधानमंत्री जवालाल नहरू ने प्रधानमंत्री रहतकोष की स्थापना की थी तब कॉंग्रेस की डिक्षनरी में पारदरशिता जैसे शब्द थे ही नहीं PMCares Fund में लोगों को दान करनी के लिए कहा तो लोगों ने देश के लिए अपने तिजोरी खोल दी अब यही बात कॉंग्रेस को बिल्कुल पसंद नहीं आ रही PM Relief Fund में करोना से लड़ने के लिए छोटे बच्चों ने भी अपनी गोलत तोड़ पैसे जमा किये थे इसके लावा एक्टर्स पर दबाब बना तो उन्हों ने भी इस फंड में पैसा जमा करना शुरू किया अक्षे कुमार ने इसमें 25 करोड डोनेट किये थे इसके लावा कई बड़े नाम शामिल हुए इस फंड में पैसा देने वालों में टाटा ग्रूप में 1500 करोड देने को कुमिट किया कोविट से लड़ने के लिए इसके लावा मोधी जी ने चाइनिज आप पैन कर दिये पर उनकी तरफ से भी डोनेशन आया टेक टॉक ने 30 करोड डोनेट किये और भी कई लोग ने पूरे भारब से पैसा दिया पर इसका कोई डेटा भी तक सामने नहीं आ रहा है कि ये कितना पैसा आया और ये कहां पर गया जब डेटा ना सामने आया तो कुछ लोग द्वार आर्टिय भी डाली गई ये जाने के लिए कि कितना पैसा जमा हो चुका है पी एम केर फंड में पर सरकार की तरफ से यही जवाब मिला कि ये पबलिक अथॉर्टी नहीं है पर पधान मंत्री ने तो ये कहा था इसको लेकर विपक्ष लगातार सरकार को घेरता रहा है राहुल गांदी कभी वीडियो के जरीए या कभी ट्वीट के जरीए इस पर सवाल उठाती रही है सुप्रीम कोट में एक याचिका भी दायर की गई थी कि परधान मंत्री केर फंड का पैसा नैशनल डिजास्टर रिस्पॉंस फंड में ट्रांस्फर किया जाई पर सुप्रीम कोट ने ऐसा करने से मना कर दिया रवीश कुमार ने अपने शो में इसके बारे में अधिक जान करी दी देश की जीडिपी माइनस 23.9 प्रतिशत हो गई है लेकिन इसी आर्थिक संकट के बीज प्रधान मंत्री केर फंड में पांच दिन में 3,000 करोड से जादा के फंड आ जाते हैं ये चमतकार आखिर हो कैसे रहा है लोगों के पास नौकरिया नहीं हैं लोगों के पास पूंजी नहीं है लेकिन पीम केर फंड में पैसे पहुँच रहे है क्या पीम केर फंड एक अलग से वित्मंत्राले हो जाएगा सोस्ते रहिएगा लेकिन अर्थ विवस्था की हालत बेहत खराब है आपको बता दें कि एंड़ी टीवी के खबर के मताबक पीम केर फंड पर सरकार द्वारा कुछ सवालों के जवाब दिये गए है सवाल पिछले वित्य वर्ष में पीम केर फंड में कितना पैसा एकठा हुआ जवाब साल 2019-20 के दरौन इसमें 3076.65 करोड रुपए एकठा हुए है सवाल पीते साल इस फंड में विदेशी करंसी के जरी कितना पैसा आया जवाब 49 दिशंबव 68 लाख रुपए सवाल पिम केर फंड का पैसा कहा कहा खर्च किया गया जवाब एक से दो हजार करोड रुपए से भारत में बने 50,000 वेंटिलेटर देश के सरकारी अस्पतालों में प्यांटे गए एक हजार करोड रुपए परवासी मजदूरों पर और सौ करोड रुपए वैक्सिन बनाने के लिए देए गए हाल ही में लोकसबा में TMC से साथमसद महुआ मित्रा ने लोकसबा में PM Care Fund के मुद्ध को उठाया और जो पैसे सरकार ने खर्च किये हैं उस पर सवाल किये ओल्मिंप करोड करना और गाष्थ से मिदूब भान टीकिये हैं तो चौ किये बालेखें हो पॉड किये लिए खर्च करोड बार खंब हैं अज्च करोड देख एंट फ प्रिए लिए खर्च करोड रोवित्राब करेंज लजब ते से सम्साफ नाजने कि दिएे ट्रजबी क सरकार की तरफ से जवाब निर्मला सीतरम ने दिया सुनिये उन्होंने क्या आंक्रे जारी किये कि कि इतना पैसा असल में जमा है और वे पैसा कहां-कहां खर्च किया गया है वे युशी उवकाइस सुनिष नियु को युशी डीस निवे टेफ्सितरया कि आरफ स्ट्मशे सर्ड्य ओिर दिए्ट इद्वेट और अव्हें परेश भेविगाज जाज को निए लीव चाषिशिंगे वेर्ट इंट संय। वशेट। transparend see you're asking for İtransparency the virtue and I'm glad you asking for it and if P.M. in 1948 thought it fit to appoint the President of the Congress Party as one of the members which is an unregistered I guess that trust till two day you didn't bother to ask it to be registered I don't understand why you should have actually asked hey they रामानोहर लोहीयाजी को डाल देते है। प्रेश्टे पे ट्रांसपरेंसी वो होता है, not transparency with just my Congress President, no, that's not transparency Congress Party. खेर PM Care Fund में कितना पैसा है, ये आज भी रह से है, अब इस पर चच्चा होनी भी बंद हो गई है, सरकार इस फंड के बारे में कोई जानकारी देना नहीं चाहती, तो सवाल तो सरकार से होते ही रहेंगे. Bureau Report, Punjab Rory TV